UPPCL TG2, UPRVUNL TG2, ITI electrician जैसे सभी परीक्षाओं की तैयारी के लिए numerical question and answer series इस वीडियो के माध्यम से उपलब्ध कराया जाएगा। YouTube channel name ITI 180 electrician। देखते हैं, एक बल्ब हैंड लाइट 110 वोल्ट पर 17.5 एम्पियर लेता है। यदि इसे 250 वोल्ट पर कार्य कराना हो तो इसके संतोषजनक कार्य के लिए सीरीज में जुड़ने वाली रेजिस्टेंस का मान ज्ञात करें। इसका आंसर है दोस्तों, देखेंगे तो यहाँ पे ध्यान देंगे कि एक बल्ब है और ये 17.5 एम्पियर करंट लेता है और 110 वोल्ट सप्लाई से चल रहा है। तो इसको जब 250 वोल्ट से जोड़ेंगे तो कह रहा है इसके सीरीज में, बल्ब के सीरीज में कितने मान का रेजिस्टेंस लगाना होगा। तो बल्ब का जो वोल्टेज है, दूसरे फिगर में देखेंगे, जो बल्ब का वोल्टेज है 110 है, जो बल्ब का वोल्टेज है वो कितना है, 110 वोल्ट है, और इसको 250 सप्लाई से जोड़ना है, यानी 140 वोल्ट का हमको 140 वोल्ट का क्या करना है, ड्रॉप करवाना है। 140 वोल्ट का क्या करना है, ड्रॉप करवाना है। तो रेजिस्टेंस का वोल्टेज मिल गया और इस सर्किट के सीरीज में जो करंट होती है समान होती है, तो जो बल्ब में प्रवाहित होगा वही इस रेजिस्टेंस के माध्यम से भी प्रवाहित होगा। तो रेजिस्टेंस का वोल्टेज 140 वोल्ट हो गया और इसमें जो करंट बह रहा है 17.5 एम्पियर बह रहा है। तो देखेंगे आर का मान ओम के नियम के अनुसार, ओम के नियम के अनुसार आर बराबर होता है V बटे आई। तो जो रेजिस्टेंस में वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है वो 140 वोल्ट हो रहा है और आई का मान है 17.5। तो 140 वोल्ट रेजिस्टेंस का जो वोल्टेज ड्रॉप है और उसमें जो करंट प्रवाहित होगा 17.5। जब इसको दशमलव हटाएंगे तो ये 1400 बट्टे एक सौ पचहत्तर हो जाएगा और जब इन दोनों का भाग करेंगे तो दोस्तों 8 ओम हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 8 ओम। अगला क्वेश्चन देखते हैं। 10, 15 और 25 ओम की तीन प्रतिरोधक सीरीज में जुड़ी हुई हैं और इनके सिरों पर 250 वोल्ट का विभवांतर है, ज्ञात करें सर्किट की कुल प्रतिरोध, सर्किट की मेन विद्युत धारा और तीसरा ज्ञात करना है प्रत्येक प्रतिरोधक की वोल्टेज ड्रॉप। तो आंसर देखते हैं।
ये सर्किट बनेगा। यहाँ पे देखेंगे दोस्तों ये सर्किट बनेगा, जो सर्किट में तीन रेजिस्टेंस है, आर वन दस ओम, आर टू पंद्रह ओम, आर थ्री पच्चीस ओम। इसमें पूछा है टोटल रेजिस्टेंस और इस सर्किट में प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा और अलग अलग प्रतिरोध का वोल्टेज ड्रॉप। तो series में प्रतिरोध जुड़ा है तो आर टी का मान हो जाएगा, आर टी बराबर होता है, series का फार्मूला होता है आर टी बराबर होगा R one plus R two plus R three. तो टोटल मान रखने पर आर टी बराबर हो जाएगा दस ओम प्लस पंद्रह ओम प्लस पच्चीस ओम। टोटल आर टी का जो मान आ जाएगा वो हो जाएगा पचास ओम। जो आर टी का मान हो जाएगा वो कितना हो जाएगा पचास ओम। तो टोटल वोल्टेज मिल गया है, टोटल करंट मिल गया है, टोटल सॉरी टोटल वोल्टेज मिल गया है और टोटल प्रतिरोध मिल गया है। तो ओम के नियम के अनुसार कुल विद्युत धारा निकाल लेंगे। तो ओम के नियम के अनुसार I बराबर होता है V बटे का आर। तो कुल प्रतिरोध रखेंगे तो जो टोटल वोल्टेज है 250 और टोटल रेजिस्टेंस है 50 ओम, तो जो करंट आ जाएगा वो 5 एम्पियर आ जाएगा। यानी सर्किट में जो करंट बह रहा है वो 5 एम्पियर बह रहा है और series में करंट क्या होता है, समान होता है। तो सभी रेजिस्टेंस में 5 एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित हो रहा है। तो कह रहा है प्रत्येक रेजिस्टेंस का वोल्टेज ड्रॉप, तो जब वोल्टेज ड्रॉप निकालेंगे तो प्रत्येक प्रतिरोध की वोल्टेज ड्रॉप, तो आर वन में वोल्टेज ड्रॉप V बराबर आई इंटू आर होता है। तो we one निकालना है, यानी रेजिस्टेंस पहले रेजिस्टेंस में जो वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है, तो वी वन बराबर हो जाएगा आई इंटू आर वन. तो यहाँ पे आई का मान रख देंगे, वी वन बराबर हो जाएगा आई का मान रख देंगे पाँच, series है तो करंट समान रहेगा, और गुणे आर वन, आर वन का मान है दस ओम। तो जो रेजिस्टेंस वन में वोल्टेज ड्रॉप होगा वो होगा पचास वोल्ट। इसी तरह are to में वोल्टेज ड्रॉप निकाल लेंगे, इसी तरह are to में वोल्टेज का ड्रॉप निकाल लेंगे, तो फार्मूला वही होगा। तो we to निकालना है तो we to बराबर I into R two, I समान है series है तो, तो we to बराबर हो जाएगा पाँच गुणे पंद्रह, यानी जो we to का मान हो जाएगा पचहत्तर वोल्ट हो जाएगा। इसी तरह आर थ्री में वोल्टेज ड्रॉप निकाल लेंगे, तो आर थ्री का निकालना है तो वी थ्री उसमें वोल्टेज ड्रॉप होगा, तो वी थ्री बराबर हो जाएगा I into R three. V three बराबर आई का मान पाँच और गुणे रेजिस्टेंस का मान है आर थ्री का मान है पच्चीस सौ, तो हो जाएगा ये टोटल एक सौ पच्चीस वोल्ट।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, तेईस का है, कह रहा है प्रत्येक अवस्था में निम्नलिखित के कुल प्रतिरोध ज्ञात करें। इसमें पहला है छः ओम और बारह ओम की प्रतिरोध समांतर में जुड़ी हैं। छः ओम और बारह ओम की प्रतिरोध समांतर में जुड़ी हैं, तो कुल प्रतिरोध, तो जब दो रेजिस्टेंस समांतर में जुड़ा रहता है तो फार्मूला होता है आर टी बराबर R one into R two बट्टे का R one plus R two. R one का मान दे दिया है छः ओम और आर टू का मान दे दिया है बारह ओम, तो आर टी बराबर हो जाएगा, आर टी बराबर हो जाएगा छः गुणे बारह और बट्टे का दोनों को जोड़ देना है तो बारह छः अट्ठारह हो जाएगा, यानी बारह में छः का गुणा करेंगे तो बहत्तर हो जाएगा और बट्टे अट्ठारह। जब बहत्तर में अट्ठारह से भाग देंगे तो आर टी का जो टोटल मान आ जाएगा वो आ जाएगा चार ओम। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसी में दूसरा कह रहा है कि चार, छः और छत्तीस ओम की प्रतिरोधक समांतर में जुड़ी हैं। तो ये सर्किट डायग्राम हो जाएगा, आर वन चार ओम, आर टू छः ओम और आर थ्री छत्तीस ओम है। तो फार्मूला हो जाएगा समांतर क्रम का R one upon R T बराबर होता है one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. जब इनका मान रखेंगे तो हो जाएगा वन अपान आर टी बराबर हो जाएगा one upon R one plus one upon one upon R T बराबर हो जाएगा एक बट्टे का चार प्लस एक बट्टे छः प्लस एक बट्टे छत्तीस। तीनों का जब एलसीएम लेंगे लघुत्तम समापवर्तक तो छत्तीस हो जाएगा, प्लस छत्तीस में जब छत्तीस का भाग देंगे तो एक आएगा। तो आर टी बराबर हो जाएगा आर टी बराबर नौ प्लस छः प्लस एक बट्टे का छत्तीस, सभी को ऊपर का जोड़ देंगे तो वो हो जाएगा नौ छः पंद्रह एक सोलह हो जाएगा। तो आर टी का मान हो जाएगा वन अपन आर टी का मान हो जाएगा सोलह बट्टे का छत्तीस। तो तिरिया गुणा कर देंगे यहाँ पे, यहाँ पे तिरिया का गुणा कर देंगे तो आर टी बराबर हो जाएगा छत्तीस बट्टे का सोलह। जब छत्तीस में सोलह का भाग देंगे तो दो दशमलव दो पाँच आंसर हो जाएगा। तो जो प्रतिरोधक का मान हो जाएगा वो आर टी का टोटल मान हो जाएगा दो दशमलव दो पाँच ओम। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चार छः आठ और बारह ओम की प्रतिरोधक समांतर में जुड़ी हैं। तो ध्यान देंगे स्टूडेंट, ये सर्किट डायग्राम हो जाएगा। इसमें आर वन चार ओम, आर टू छः ओम और आर थ्री आठ ओम और आर फोर बारह ओम। तो आर टी का मान पूछा है तो समांतर क्रम का फार्मूला हो जाएगा वन अपान आर टी बराबर one upon R one plus one upon R two plus one upon R three plus one upon R four. जब इन सभी का मान रखेंगे तो वन अपान आर टी बराबर हो जाएगा one upon four, one upon six plus one upon eight plus one upon twelve. अब वन अपान आर टी बराबर हो जाएगा, इन सभी का एलसीएम हो जाएगा चौबीस, और चौबीस में जब चार का भाग देंगे तो हो जाएगा छः, चौबीस में जब चार का भाग दे देंगे तो हो जाएगा छः, और छः में जब चौबीस का देंगे तो चार, और आठ में जब चौबीस का भाग देंगे तो तीन बार में, और बारह का जब चौबीस में भाग देंगे तो दो बार में। इन सभी को जोड़ देंगे स्टूडेंट तो ये हो जाएगा पंद्रह, वन अपान आर टी बराबर हो जाएगा पंद्रह बट्टे का चौबीस। तो इसमें भी तिरिया गुणा कर देंगे तो आर टी का जो मान आ जाएगा वो आ जाएगा चौबीस बट्टे का पंद्रह। जब इसको भाग देंगे तो इसका मान आ जाएगा एक दशमलव एक दशमलव छः ओम। अगला क्वेश्चन देखते हैं। चार कामा एक दशमलव दो कामा दो दशमलव चार कामा चार दशमलव आठ और नौ दशमलव छः ओम की प्रतिरोध समांतर में जुड़ी हैं। तो यहाँ पे ध्यान दे देंगे, आर वन का मान दे दिया एक दशमलव दो ओम, आर टू का मान दे दिया है दो दशमलव चार ओम, आर थ्री का मान दे दिया है चार दशमलव आठ ओम और आर फोर का मान दे दिया है छः दस नौ दशमलव छः ओम। तो समांतर क्रम का फार्मूला हो जाएगा वन अपान आर टी बराबर one upon R one plus one upon R two plus one upon R three plus one upon R four. जब इनका मान रखेंगे तो ये हो जाएगा वन अपान आर टी बराबर हो जाएगा एक बट्टे एक दशमलव दो दो प्लस एक बट्टे का दो दशमलव चार प्लस एक बट्टे का दो दशमलव आठ प्लस एक दशमलव का नौ बट्टे नौ दशमलव छः। तो जब दशमलव हटाना होगा तो ऊपर से क्या करेंगे, दस से गुणा हो जाएगा, तो इनका मान हो जाएगा वन अपान आर टी बराबर हो जाएगा दस बट्टे का बारह प्लस दस बट्टे का चौदह प्लस दस बट्टे का अड़तालीस प्लस दस बट्टे का छियानवे। और जब इसको सॉल्व करेंगे, जब इसको सॉल्व करेंगे तो इसका जो एलसीएम आ जाएगा वो आ जाएगा छियानवे, और छियानवे को जब बारह से भाग देंगे तो आठ बार में जाएगा, आठ में दस का गुणा करेंगे तो अस्सी हो जाएगा। चौबीस को जब छियानवे से भाग करेंगे तो चार बार में, चार को दस दस से गुणा करेंगे तो चालीस हो जाएगा। अड़तालीस को जब छियानवे से भाग करेंगे तो दो बार में, दो का जब दस से गुणा करेंगे तो बीस हो जाएगा। छियानवे को जब भाग करेंगे छियानवे से तो एक बार में जाएगा तो ये दस हो जाएगा। टोटल जोड़ने पे स्टूडेंट वन अपन आर टी का मान आ जाएगा एक सौ पचास बट्टे का छियानवे। तो यहाँ पे तिर्यक गुणा होगा तो आर टी का जो मान आ जाएगा, आर टी बराबर हो जाएगा छियानवे बट्टे का एक सौ पचास, और जब छियानवे में एक सौ पचास का भाग देंगे तो टोटल रेजिस्टेंस का मान आ जाएगा जीरो दशमलव छः चार। तो स्टूडेंट वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, और इस चैनल पर नए हैं तो subscribe ज़रूर करें और अगला video का notification जिससे आपके पास पहुंच सके। धन्यवाद।